प्राचीन काल से ही भारत की पुने भूमी होम भवन जब तब दान धर्म की वज़े से धर्म भूमी के नाम से प्रख्यात है आदिकाल से वीर पुरुष अपार ज्यान के साथ इस पुने भूमी पर जन्म लेकर भारत देश का नाम गौरवानवित करते रहे हैं हिंदु धर्म के धार्मिक कथा का प्रतीक त्रिमूर्ती हमारे आत्म विश्वास की कमी के कारण बाहरी लोगों के हाथों कई बार खंडित हुआ है और लोगों की भावनाओं को चोट पहुचाया है पूरे विश्व में ग्यान का प्रकाश भैलाने वाले नालंदा विश्व विश्वित्याले को जब बाहरी लोगों ने आग के हवाले किया जब बाहरी लोगों ने आक्रमण किया तो भगवान के पुजारी शिवम राज सौ जनों पर अकेले भारी पड़े और राजा विक्रम की तरह युद्ध करके पुणे स्थल पर हमला करने वाले तुश्मनों को धूल चटा दिया। उस समय के राजा जगदेव राव महाराज जी ने धर्म की रक्षा हेतु उस वीर पुरुष के नाम को अमर करने का मिश्चे किया। धर्म रक्षा हेत किये गए शिवमराज के इस महान कारे से संदुष्ट होकर राजा जगदेव राई जी ने मंदिर के रखरखाव के जिम्मेदारी शिवमराई के वन्षजों को सदा के लिए सौप दिया। पिछले सौव सालों से शिवमराज जी के वन्षजी इस पवित्र मंदिर का रखरखाव और पूजा अर्चना पूरी शद्धा के साथ निभाते आये हैं। पाजु आटो पाजु आटो पाजु आटो पाण्डे भाईया की जये। नमस्तरी पाण्डे जी की जये। छुफ हो जाओ। बगवान के घर में आकर तुम लोग किसी और की जेजे कार कर रहे हो। बुद्धी भरस्ट है। यह हमारे मिनिस्टर साब है। तो उससे क्या फरक पड़ता है। बंग्ती में खड़ा करवा। मेरी इस तरह बेश सत्थी करने के लिए यहां लेकर आए। पंडे जी माफ कर दो कहलाती है। मिनिस्टर साब यहां इसलिए आये हैं ताकि हमारे मंदिर को ज़्यादा से ज़्यादा फंड रिलीस करवा सके है। मंदिर को फंड दिलवा कर अगर उन्हें लगता है कि उनके सारे पाप दुल जाएंगे तो उनसे कह दो यहां आने की जरुवत ही नहीं है। पहले तू यह तै कर ले कि तुझे आर रहना है या नहीं। मंदिर को हमेशा के लिए बंद करवाद हुआ। आप इतनी चोटी सी बात को इतना बड़ा इश्य क्यों बना रहे हैं। देखो उस मंदिर का रख रखाव। और पूजाबाट जैदेव राव महराज के जमाने से तामर पत्र में सुनरे अक्षरों में उनके वन्शचों को लिख कर दिया गया है। अपनी पक्वास बंद करो। किसी समाने में किसी ने लिख दिया तो क्या हुआ। आज इस देश में हमारा ही राज है। अरे हमें मानना ही पड़ेगा। देखिए ये सच है। हमारे देश को आजादी मिलने के बाद उस मंदिर को इंडोमेंटल में शामील होने से रोक दिया गया। ये एक इतिहास में दर्ज हुआ पुन्य अस्थल है। उसकी देखभाल वही करेंगे। इसकी इजाज़त उन्होंने कानून से ले ली है। तुम क्या करोगे मुझे नहीं पता। लेकिन वो पुजारी तुबारो उस मंदिर मन नजर नहीं आना चाहिए, ये मेरा फैसला है। ठीक है, जैसा आप चाहते हैं, वैसा ही हो। आप इंतना की। मेंस्टर के साथ आपने जो किया वो बिल्कुल सही किया, गुरुजी। देखिए, हर एक धर्म के अंदर ऐसे अहंकारी लोग होती ही है। पवित्र मंदिर के अंदर प्रवेश लेने से पहले, अपने सारे अहंकार को छोड़ कर प्रवेश करें, तो ही 33 करोड़ देवताओं को अपनी आखों से देख सकते है। बिल्कुल सही, गुरुजी। इस वर्ष का उत्सव भी जल्द ही आने वाला है। जी हाँ, इस बार इस उत्सव का आयोजन बहुत धूमधाम से होना चाहिए। वो क्या है ना, कि इस उत्सव में लाखों की संख्या में भक्त जनाने वाले हैं, उन सब के लिए भोज का प्रवंद भी उचित तरीके से होना चाहिए, किसी वस्तु की कमी नहीं होनी चाहिए ठीक है गुरुजी। ठीक है, अब आप लोग जाएए। शंकरा परमेशुरा। लेजिए। तुम आज आरती में क्यों नहीं आई। आप जब शुक्या राधना करते हैं, तब आपको सामने कुछ दिखाए देता है भला। आज एक आदशी है, फल, दूद कुछ लाऊं आ कि ये मेरा अंतिम वर्ष है, और यही सोच कर मेरा मन अत्यनत व्यकुल हो रहा है भागवान। उसके लिए तू इतनी चिंता क्यों कर रहा है। तेरे बाद तेरा पुत्र शिव प्रसाद है न। ये याद रख कब क्या होना है, किसे क्या बनना है, ये सब उपर वाला जानत क्या बात करना है उससे, क्या वो मेरी बात सुनकर उसका पालन करेगा। वो सब ठीक है, उत्सों में उसे अमंत्रित किया है कि नहीं, वो क्या है न, कि अमेरिका से उससे यात्रा का प्रवंद करके आना होगा। पिताजी उसने बताया था मार्स प्लेनेट में सेटलाइट करने का डेट नजदीक आ रहा है अब दो हफते से फोन भी नहीं आया मैं फोन करके देखता हूं अच्छा बताओ तुमने शिवम को भी कहा है कि नहीं हाँ जब देखो तब एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट का बहाना देकर ये देश वो देश भटकता रहता है वो क्या एक्सपो तेज वायू गूमती हुई भूमी फैलती हुई आग कभी भी एक ही इस्थान पर नहीं रुपता है वैसा ही है ये शिवम सदा यात्रा करने वाला काल भैरव मुंबई में सीरिल ब्लास्ट कराने वाले मास्टर माइन अमंदुला खान को सन 1985 में अरेस्ट किया गया था उसके चंद दिनों बाद ही उसके संगटन के लोगों ने केंद्रिय सचीव की लड़की का अपहण करके इस आतंकवादी की रिहाई की मांग रखी थी इनके आगे सरकार को दी जुकना पड़ा था रिहा होते ही पाकिस्तान जाकर कोरियन माफिया के साथ मिलकर हिंदुस्तान में ड्रग का कारोबार शुरू कर दिया भारत ये मूल के एलेक्स नाम के एक डॉन के साथ सोने के धंदे के सिलसले में जब उसने एक मीटिंग सेट की उसी वक्त इंटरपॉल ने अटाइक किया जिसमें एलेक्स जेंडर भाग निकला और ये पकड़ा गया मिस्टर अमंदुला खान आपके उपर जो इलजाम लगे हैं उसके लिए आपको जमानत नहीं निल सकती इसके बावजुद आप रहा होने के लिए सरकार पर प्रेशर बना रहे हैं इस बारे में आप कुछ कहिए प्रेशर बनाने की मुझे जरुवत पड़े इतना कमजोर नहीं हूँ और नहीं खुद को छोड़ने के लिए मैं किसी के सामने गिड़ गड़ाया हूँ उन्हें खुद छोड़ना पड़ा है मुझे वांटेड लिस्ट में शामिल करने वालों से लेकर अरिस्ट करने वालों तक सभी कौभी से ठंडा बुखार आना शुरू हो गया है जैसे मैं चाहता हूँ उसी तरह चलेंगे तो यहां सुख शान्ती के साथ रह सकते हैं यह वो अच्छी तरह से जानते है इतनी सिक्यूरिटी यहां पर लगा रखी है इसलिए नहीं कि मैं यहां से भाग जाऊंगा बलकि इसलिए कि भूल चूक से भी मुझे कोई तकलीफ ना हो जाए अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर खून की होली खेली जाएगी तुने डबल गेम खेल कर चंद प्यादों को क्या मार दिया यह मर समझना की गेम इस ओवर वो बाहर जरूर आएगा दे रील गेम बिगिन्स नाव बेबी उसको बाहर लाने का काम मैंने ही किया है नाव ही जो मोर खान गया कबरस्तान तो एक लड़की है इसलिए छोड़ रहा हूं तुझे जी ले अपनी जनिवे अपने माथे से विभूति चंदन सब पहुच लेकिन क्यों वो पक्का नास्ति की अउलाद है माथे पर विभूति या ठीका देख लेगा तो चम्ड़े के साथ खरौच का निकाल लेगा अईसा है क्या हम प्रम्भास में मेरे लिए मैं खुद भगवान हूँ मुझे इस तरह से घूर क्या रहा है बैठ जा तुम जोर जबरदस्ती करके जिस जमीन पर कब्जा करना चाहते हो वो कोई बेनामी जमीन नहीं है वो प्रॉपर्टी मंदिर के नाम है बिलकुल नहीं उस जमाने में उस वक्त के महराजा ने मेरी परदादी को तौफे में ल इसकी लाश ले जाकर एक गड़े में डाल दो और वहाँ एक नारियल का पेड़ लगा दो भूतनाज जी आपका नाम बिलकुल सही है माव अपने सोच समझ कर रखा है बाई जब आप उसके सर पर नारियल फोड रहे थे तो हमारा दिल ता दग दग कर रहा था भाई आप इस तरह कितने नारियल फोड़ चुके हैं कितने सर फोड़े उसका हिसाब नहीं है तो नारियल का हिसाब कैसे रखोंगा लेकिन एक बात जरूर याद रखना आनिवे जितने सर फूटेंगे उनमें तुम तीनों के सर शामिल होगे नेरी 40 इकड की जमीन में जो कोशाला है कहां था उसे खाली करवा वो काम छोड़कर तुम सब अपनी जेब भरने में लगे हुए हो अरे रे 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 याप क्या कह रहे हैं हमारी इतनी जुरत बाई कुछ दिन और इंतजार कर लो मंदिर की सारी जमीन जैदात को अपने हाथ में लेकर हम सब को नीचा दि आपका संगीच सुनकर तो तालाब की मचलियां भी उपर आकर अपना नृत्ति दिखा रही हैं सभी विद्वानों के पास एक ही गुण होता है लेकिन आप गुरुजी हर किसी की आवाल में कैसे गालेते हैं आप बहुत तलेंचेट हैं यह बात पूरा संसार जानता है आपने इससे पहले एक शादी में गाना गाया था ना शोक संगीच यहां कौन किसका है बेरहम दुनिया है इमोशनल गाने मत गाना वहाँ पर उससे तुझे क्या प्राब्लम है मुझे कोई प्राब्लम नहीं है वहां रचाकर घर संसार बसाने वाला लडगा आपका गाना स उस मंदिर के जमीन और हमारे भूतनात के जमीन के बीच में गौश आला एक बॉंडरी के तरह थी बिलकुल प्राब्लम हां उल्टी सीधी तरकीबे आजमा के सारे जानवर को कसाई खाना भिजवा दिया अध्याचार महाथ्याचार सत्यानास हो जाएगा पापियाँ जैसा बीच बोएगा वैसा ही फल पाएगा याद रखना दूद देने वाली का रक्त बहाने वाले पापियाँ तुम्हरा सत्यानास हो सणी गली चीजों को खाकर पचाने वाले गिद्ध अत्म गोर संकट आने वाला है तुमने जो जाल विछोया है उसमें तुम लोग ही फसोगे तुम्हारे विनाश के लिए अब आचुका है क्या है बे बीच सड़क पर बाइक खड़ी कर रखी है उड़ा कर निकल जाओ क्या क्या है जोनवर ले जा रहे नДа क्या है उसे तुजह देदू मैरी बात को War सर बात कुछ यू है कि अगर आपने उसे गंजा भी कर दिया तो भी आपके सर जितने बाव भी नहीं मिलेंगे सर छल के रहूं मेली चोना क्या कहत का विशात में कि दिनकी कि इससे भात नहीं क्यों नहीं समझ में आएगी बिल्कुल समझ ने रहा है किसे माँ पीश आईए यह जा है अवी चल मुड़ात ना लगत तुम भी अपनी मां से बिछडकर लावाय कर लावा रिश्टmile कर यह तो बोलो मता आफ तो यह बात थे एसा क्या ठीक사를 मैं बात करता हूँ के डॉंट वरी डॉंट वरी ठीक है ठीक है इसकी मा को भी ले जा अहां बात यह कि हम दोनों के सौधव में चोड़ा सा चेंज आगए है अब कैसा चेंज है बाई मां के लिए आने को तैयार ही नहीं हो रही है तो फिर यह क्या चाहती है यह मां जॉइंड फैमिली में पली बढ़ी है तो अब दीदी को दादी को नाना को नानी को काका को काकी को बुआ को फुपा को सबको यह अपने साथ ले जाना चाहती हैं कन्फूशन यह है कि तुम इन सब को मुझह लटाओगे या फिर नहीं कर दो आपकर अपन को धंकी दे रही हैantes तो अपने तेरे को ही कसाई खाना ले जाएगा समझा हाथ हटा बे नहीं अटाया तो कियों बुला रहा है वो मरकर जैन्नूम पहुंच गया है तो भी जाएगा क्या उसके पास इन्हीं हाथों से तु जानवरों को पाता है न इन्हीं तो देता है बूल गया कि उसका दूद तू पीता है और अब सुई को काटने जा रहा है तु बे रहे में याद राख जो गाय है ला वो भगवान है और उसे मान रहे होने से पहले सारी गाये गोशाला पहुच जानी चाहिए समझें कि नहीं दीपक रागसित बीग चल उठी में एक मलाहर से वर्षा हो ठी यह क्या है गुरू जी आपका संगी सुनकर लड़की ही प्रकट हो गई अजित आरी कसा ही पुर गई है कारी है इतने खुब तुर चेहरे ने चालिक चंदी का रूप ले लिया आज तो मैं सबक सिखा कर ही रहोंगी चोड़ो बागो और वर्ट पागो और फोड़ूगी नहीं जोड़ोंगी नहीं झीत खुड़ोंगी खर दोगी इतने लंबी दौन लगाई और वो भी हमारे लिए नहीं हमसे मिश्टेक हो गई आज तो शिवम की हत्या निश्य है क्या हुआ शिवम कोई कुट्टा पीछे मला है क्या कुट्टे को तुम्हें पथर मारके भगा देता लेकिन यहां तो काली महाचानी सब्सक्राइब क्या समझ रखा है एक ही बार में सिर से घर अलब कर दोंगी सब्सक्राइब करके ही रहोंगी यह क्या हुआ जो हत्या करने गई थी वह विवाह की बात कर रही है गुरू जी क्या आपका ट्रैक लूज अरे थूप तुछे शादी कॉल करेगा तुझे पता है तुब कैसी लड रही है गुरू जी आपका ट्रैक ओपन अंकल जी आप इस लड़की को नहीं जानते हैं पता इसने दस्वी में क्या किया था इतनी शौट स्पैंकर पेड़ के ऊपर चड़ गई थी और मुझे नीचे बठा दिया था आम जो चुराने थे इसे शिर की सवगंद काश तेरी पर मैं हूता पर जो भी हो मैं शादी तुछ से ही करूंगी सर कट जाए या जान चली जाए तुझे मुझे कोई नहीं करूंगा बिल्कुल सही का किसी भी किमत में इसे शादी बद करना थी दुबार प्रका तेंक्यू आप इसे सवालो क्या बापा आप हमेशा उसे की के साथ इसकी शादी नहीं होगी अब आपकी लाइन के लिए ऐसा क्या तो फिर मैं बजाना शुरू करता हूं क्या आर्मोनियम तुम लोग हमेशा सिर्फ डबल मीनिंगी समझते हो गुरु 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 जरा रूको गुरु ओ श्रीकुबार कैसे हो टोपी पह पीट में पचाया नहीं ठीक है आर अच्छा बताओ क्या काम है ज्यादा कुछ नहीं बस तुमसे छूटी सी हल्प चाहिए थी तुमने तो उस लड़की को ना कहके छोड़ दिया है तो मैं सोच रहा था कि ऐसे मौके पर क्यों ना मैं ही ट्राइब कर लूं अगर तुम को करो के तो सोचा कि एंटर देगन के तरह मैं उसकी लाइफ में एंट्री करनू अलाग के ओके ओके लेकिन एक बात या रखना दोस्त कि महार डेंजरस है यह जो तुन्हें अपना खड़ा कर खाना इसे चुपा ले वरना नोच के बहार रिकाल देगी आल देगी आल देगी दीदी सुना है शिवम लॉट आया है अच्छा पता नहीं घर कब आएगा जानती हो भूतनात के साथ ट्रस्ट के सारी लोग मिलकर जानवरों को कसाई खाना भेज रहे हैं हेरान उसके बाद क्या हुआ वहां हमारा शिवम पहुंच गया और उसने उन सारी जानवरों को इससे ले जाओ जाओ जल्दी नहा कराओ मैं तुम्हारे लिए खाना परोषती हैं तो आया था यह नहीं कुछ पता ही नहीं चला आया था लेकिन तुरंट लौट आया तुमसे भिल नहीं पाया यह पहली बार नहीं है कि तु सुबह आने वाला था तो इतनी देर क्यू हो गई अब क्या कहूं दद्दू वुझ लड़की है ना वह तो साक्षात काली का उतार ह पिंदा सोकर मेरी जान लेरा चाहती थी वो अरे बापने यह क्या बेचा तुम उसकी बुराई कर रहे हो तुम तो उसकी जान हो क्या कहा जान हूं नहीं भागता तो बीच बेजार में मुझे टपका देती है वह तो अंकल आगे तो मैं बज गया अब ऐसी लड़की से कोई शादी करेगा क्या मुझे अपनी जान प्यारी है मतलब तुम्हें मन्जूर नहीं है तो फिर ठीक है ये बात याद रखना चाहे जो भी हालात हो जो बात तुमने आज कही है कल उस बात से मुकर्मा जाना यह क्या अरे दद्दू यह तो ऐसे बोल गई जैसे इन्होंने पह खयाल छोड़कर यही रहेकर कोई अच्छी सी नौकरी कर लोगे तो मैं किसी तरह उसके पेता को मना लोगी आपकी बेटी से शादी करने से बेटा रहे कि मैं पूरी जिंदगी विदेश घूमता रहा हूं क्यों शिवाम पापा कब आया बेटा अभी अभी आया पापा इस बार 10-15 दिन के लिए यहां रुकेगा या फिर से चकर गिननी हो जाएगा मेजर एक्सपोर्ट का काम निप हमारे लिए क्या आदेश है बताते हैं मेडिकल रिपोर्ट तो आ गई है लेकिन अभी एक खास आदमी काना बागी है शुक्रिया मेरे दोस्त शुक्रिया लगता है अपनी डेट बाडी पर फूल चड़ाने वाला पहला आदमी मैं ही हूँ जब भी ऑपरेशन कॉम्प्रेशन कॉम्प्लिकेटड हुए तुम रिस्क उठाकर मुझे सेफ करते रहे लेकिन अफसोस मैं तुम्हें सेफ नहीं कन्फ्यूज के हो रही हो स्नेक, यूवार टू प्रेशरस टू बी लॉस्ट, तुम्हारी मुलाकात हमेशा मुझसे ही हुदी थी, ये तो बस मेरा एक मौहरा था, मेरा दुश्वन एलेक्स मुझे नीचे किराने के लिए कैसे कैसे प्लैन बना रहा था मुझे पहले से पता किस खुशी में जो जेल के अंदर बंद था उसे बाहर निकाल कर पबलिक के सामने मारा इस खुशी में सेलिबरेट करें या फिर मेरी आइडेंटिटी हमेशा के लिए खत्म हो गई इस खुशी में जब तक मैं न चाहूं मेरे डुप्लिकेट के मौत की खबर लीग नहीं होनी चाहिए मेरा दुश्मन मर गया इस ब्रेकिंग निउस के साथ मैं जिन्दा हूँ ये संसनी खेज खबर एक साथ आएगी अलेक्स को मनुल्ला खान का रेंज क्या है सिर्फ यही पता है लेकिन इस खान का रिवेंज कैसा होता है ये अब मैं उसे दिखाऊंगा संगीत में सब कुछ भूलाने की शक्ति है संगीत सीखने से लड़की की इज़त परती है रिष्टे की बात करते समय लड़के वाले लड़की को काना आता है कि नहीं ये पूछते है ना बोलने पर ना करती है संगीत सीख लोगी तो विवा भी हो जाएगा और शिवम को हाइट और साइज छोड़ दें तो हमारी और तुमारी उम्र लगभागी की है की अरे श्रीमां जी आप कैसी बाते कर रहे है आपकी तो शादी लाइक एक जवान पुत्री है और मेरी तो अभी तक शादी भी नहीं है वाश पीजी और अभी तक और आ रही है है व्ये बात ये खड़ी रहती है तो बिल्कुल सितार जैसी लगती है ताहन पूरे की तरह लगती है ये लिजे श्रीबान गुरू तक्षीना अथी तरह संगीत सिखाएं आप फिकर मत कीजिए आपकी बेटी को संगीत में पूरी तरह डूबो कर बाहर निकाल दूगा अम्मा जी सिंग जी शंकर जी ये सभी लोग मेरी साधना से प्रसंद होकर मुझे इनाम दे चुके हैं तो तुम मेरे पास संगीत सीखने का मन बना चुकी हो ना ये दो गधे पिछले तीन सालों से मुझे संगीत सीख रहे हैं और तीन सूर तक नहीं सीख पाए कुछ करने के लिए मैं हिमालय परवत में जाकर आलाप करते करते ठक कर मैं वहीं सो गया था वाइट और वाइट ड्रेस में फिर सरसुती हाथ में वीना लेकर प्रकट हो गई थी उन्होंने मुझसे पूछा कि बोलो कितना मौन चाहिए तुम्हें बच्चे गुरुजी वह एजूक तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो हां तुमसे अच्छी तरह मैं उसे खुश कर दूगी इसको मेरे शिवम को तुम उस शिवम को खुश कर सकती हो या मैं तुम्हें खुश करके जीता हूं यह तो वक्त ही बताएगा यहां अकीना बेठा है अब मैं अपनी चाल चाल देता आप तुमारी हाथम है तुम अब तेरी मांग मैं भरूव क्या मेरी मजाग क्यों उड़ा रहे हो फटाक से कोई आइडिया दो ना देखो मैं और भवानी बहुत अच्छे लवर्ज हैं देखो दोस्ती की बीच में दरार आ जाएगी अरे पहले मेरी पूरी बात तो सुन ले माना हम दोनों लवर्ज हैं लेकिन वो लड़की तुम्हारी अब मेरा आइडिया सुन तो मेरी और भवानी की गाओं के हर दीवार पे तस्वीर बना दे बस उसे लड़का देखेगा और गुल सावकर भाग जाएगा जा तू ये कर अगर तस्वीर बनानी ही है तो मेरी और उसकी क्यों न बनाओ तो जाब वो कर ले लड़का आकर डिग्री पास कर चुकी है बहुत अच्छा गाती है अरे यही तो है उसके गुरू जी चोटी उम्र में बुड़े को इसकी शादी करवाने की जुरूत क्या है गुरू जी उसकी शादी की तैयारी कर दो ये बात आप ही न न कहीं थी ती एही उसकी शादी मेरे साथ करवा बैटी है इसलिए मैं भी ख्लौता ही आगया ऐसा लग रहा है कि मैंने आपको कहीं देखा है गली-गली में इनके पोस्टर चाहिए है पार्वती बच्ची को लेकर आओ पता नहीं आप कौनसा बुरा कालाने वाला है इन्हीं भी मैंने कहीं अच्छा ये क्या-क्या थु मन मिक्स नहीं की है तो करो जाने मन मिक्स करो हां मेरी फिंगर चोटी है ठीक है तो लाब मैं करता हूं के तुम सब की समने क्या करें हो यह अपना मू बंद कर मैं तेरे लिए काम कर रहा हूं इस गाओं की हर एक दिवार पर इन दोनों की तस्वीरे मैंने देखी है अब सब कुछ खत्म हो गया पापा अरे यह तो क्या कह रहा है तो जहां उंगली गुमा रहे ना वैसे हमें भी गुमा रहे हैं दूद में किसी भी कीमत पर में इस बी ग्रेड मुवी से शादी नहीं करूंगा चलो पाबा एक मिनिट मुझे विख री डाबबस्टर मुवी हूं तो मुझे रिजेक्ट करोगे तुम्हारी हैसित ही क्या है मैं तुझे रिजेक्ट करती हूं रहे आँंकल आप बेकार का टेचिन क्यों ले रहे हैं यह वो पिक्चर है जो डबबा है रिलीज न मेरा काम तो हो गया ठीक है हाँ हाँ शियम के आती में समझ गया था कि रिष्टा कभी हो यह नहीं पाएगा आप हताश्मत हो यह कोई समधान निकाल लेंगे आप कुछ कहना चाहते हो क्या आपके तिवर बदले बदले लग रहे हैं विवारों पे तस्वीर बना के रिष्टे क्यों क्या बात है तुम्हारा ससुर तो तुमसा अच्छा आटिस्ट है दोनों गालों पर क्या पेंटिंग मनाई है तस्वीर बनाने वाला मैं और तस्वीर बनवाने वाले तुम हो तो यह बात लड़की के बाप तक कैसे पहुंची जरा यह समझाओगे मुझे आप दिन म तुमने तो मेरा पिसित कर दिया तुम मुझे बता उस लड़के ने तुझे रिजेक्ट क्यूं किया उसकी आखे ठीक नहीं थी क्या ओ हो उसकी आखे बिल्कुल ठीक थी इसलिए ऐसा किया क्यूं गाउं की दीवारों पर मेरी और शिवम की जो आड़ी तेरी तस्वीरे ब करेगा पता नहीं है लगता है वो आगया है मैं उसका मूझ खुलवाती हूं छुप जातू है मां इतनी जोर की भूख लगी है कि पेट में चुह कवड़ी खेल रहे हैं ओहो यह क्या मां हॉट वैदर में काली साड़ी पहन रखी है क्या बात है मां यतनी सीरियस का लग रह बनाई है उस मोटू श्रीकुमार ने और बनवाई है मैंने क्या किसलिए था कि भावानी की उस लड़के से शादी नहो सके ऐसा करवाने से तुझे क्या मिलेगा मुझे भावानी मिलेगी और क्या मा मतलब वो तुझे पसंद है यह क्या मा बेटा से ऐसे सवानी पुछे ज तो फिर गदे उस बच्ची को तू जान बुचकर क्यों सताता है देखो मा ऐसा है कि अगर मैं उसे चाहता हूं यह उसे पता चल गया तो मेरी शादी से पहले ही तुम दो तीन बच्चों की दादी मा बन जाओ गया मैं अपनी सेफटी के लिए अपने डुपलिकेट को रखा था लेकिन उसने डुपलिकेट को मार कर औरिजिनल को ही डमी बना दिया कोई भी सिर्फ मेरे फोन कॉल पर भाई का आदमी आ रहा है यह कहकर सारे काम का छोड़ कर मेरा काम पहले करता था लेकिन आज जब मैं खुद फोन कर रहा हूं कोई फोन उठाने को तैयारी ने किदर है वो एलेक्स तुम लोग चारों तरफ उसे ढूंड रहा हो लेकिन उस मैं कहार रहता हूं यह मुझे नहीं पता तो फिर तुम कहार ढूंड़ती पर होगी तुम्हारे बेगेर नहीं रह सकती जल्द से जल्द शादी की यह प्रॉब्लम सॉल्व करो प्रॉब्लम नंबर वन मेरे पापा को तुम्हारी सुरत पसंद नहीं है प्रॉब्लम नंबर आज से आपका खाना पीना सब बन आज के बाद सिर्फ गाना बजाना जिस चिडिया के पीछे आप थे ना वो तो पर करके उड़ने वाली थी वो तो सही वक्त पे आकर शिवम ने मदद की तो वो नहीं उड़ पाई इस खुशी के मौके पर एक गाना हो जाए अच्छा मुझ दुनों की परसनल बात है इसलिए इंजलों को चलो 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 चान बची टाउन डालिंग ओहो ओहो गुरू कलो शिवम मंकी ने मुझे गुटनियूस दी कि वो शादी का प्रोग्राम कैंसल कर रहा है रात को जब मैं सोई थी तब एक मोटा सा चेहरा मेरे सामने आया जो मेर मन को भागया फोकस करने के बाद जब मैंने देखा तो वो आप थे और उसके बाद मुझे सच्चाई का पता चला यही कि मुझे आपसे पेंतिहां मोहबबत है चोटी केंटिना को इतना ना हिला और रिसेप्शन हिल जाएगा नौटी आपसे एक सवाल पूछूं क्या यह कि चहरे का जादू है जो मैं बिगल कर पानी पानी हो जाती हूं अफकूर्स आइफ डिसाइट आइ लॉव यू अब आप आकर मेरे पापा से हमारे शादी की बात कीजिए हूं ओके स्वीटी भवानी अब तक घर नहीं आई है शादी के लायक हो गई है फिर ये म्यूजिक सीखने की क्या जरूरत सोचा था संगीत सीख लेगी तो अच्छा लड़का मिल जाएगा लेकिन वो उसे तो लाजशरम ही नहीं है तुमारी वज़ा से ऐसा उसने क्या कर दिया क्या कर दिया जब भी को याता है गाय की तरह सिंग मारने दोड़ती है मेरे जीते जी पता नहीं उसके शादी होगी कि नहीं होगी मरने की मात क्यों करते हूं पापा आपको इतनी जल्दी मरने की कोई जरूरत नहीं क्यूंकि मैं अल्रेडी अपने लड़का सेलेट कर चुकी हूँ किसे उसे शीवाम को ची उससे शादी कौन करेगा ना उसका सुर अच्छा है और नहीं वो संगी चौनता है बिल्कुल सही का अच्छा हुआ तेल निमाग से उसका भूत उतर गया मैं बहुत खुश हूँ वो लड़का कौन है बूल अपने म्यूजिक टालेंट से सब के दिलों का टैनेंट बना हुआ वही मेरा फेमेस म्यूजिक कुरू श्री सांच सुरों का मालिक यानी समराठ मेरा दिल जीट चुके है अरे फूटी किसमत हमारी ये बच्ची अपना बचपना कब छोड़ेंगे बड़ों की इज़त को भरे बाजार में निलाम करते हैं आप लिकी वज़े से हुआ है इसके जिम्मेदार आप ही है तुम किसे कह रही हो बाजा रही हूँ मैं आपको और सुना रही हूँ इसे पर मा मैं कमेट कर चुकी हूँ अब क्या करूँ अरे रिडे ये तु क्या कह रही है गलत मत समझो मैं सर्फ शादी करूँगी ऐसा ही कमिट किया है तुम्हें उसमें क्या दिखाय दिया बेटी प्यार अंधा होता है पापा वो फुल साइज बलून है कुछ उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कल वो शादी की बात करने आ रहे है पापा अप रेड़ी रहना मा तुम भी रेड़ी रहना दामा जी आ रहे है बहुत बढ़िया सेलेक्शन है अब फामली पोट्रेट कैसा होगा ये भी देख लो पार्वत्ती हमारे तो नसी भी फूटे हुए है किसी तरह खाई से बचे तो सामने कुवा आ गया अब ये विक्रब क्या करें अब ये तो बेताल ही जाने आपने मुझे अपने साथ लाकर यहां के बिठाया है पापा वो मेरे लिए घर में आकर इंतिजार कर रहे होंगे अरे मैं ये नहीं चाहता इसलिए यहां लेकर आया हूं तू चुब बैट इसने खू Bowl वो क्यों तुम्हार का अछले लड़की का पती तुम्हारा दमार मेरी लड़की का पती नहीं तुम काला कोईण फोर से मेरा धोकर करने-दान करने के बाद अक्षाट डालेंगे मेरे सिर्पे सुन लो इन दोनों की सादी हर्गेस नहीं होगी अईसा करने से पहले तुम्हें मेरी मर्जी जानने मुझे चार लिड़की aggregation क्या कहा इस से शादी करोंगे किया सब्सक्राइब नहीं नहीं यह अब तक को गड़े यह विल्कुल लाcido है तो आंग कह अ रे से लेंगविज को फोदुदु यह कौन से लैंगविज है जर्मान लाइज मिजनेनी आता है जर्मानलाइज दृटर आओ इहां गूरू अगट तुम ऐसे करोगे तो कैसा चलेगा वो वो मेरी अकल मेरी शेकल और मेरी परस्णालिटी पर नहीं मरमेटी है गुरू वो तो मेरी वॉइस पर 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 हाँ आपे गेंडेर तुझे क्या लगता है कि तेरी वॉइस किप पर है नहीं जाता जरूरत के मुताबिक सॉंग प्लिक करके उसके साथ लिप सिंग करके तू लोगों को टोपी पहनाता है तेरे पेट पे बंदी है आईपोड टेक्नालोजी चोटी में लगा हुआ ये जीपीए सेंटेना और कान में मिनी स्पीकर बूम बैक्स इन सबसे तू लोगों को बेखूफ बनाता है अगर ये बात मैंने उससे बता दी तो सोच तेरे साथ क्या होगा पूरे गाउं में अपट हो जाएगा वेकारी वेकारी की तरह तु दरदर की ठोकरे खाता पेरेगा ने गुरू प्लीज रोजी रुटिक ली ये सब कर रहा हूं ऐसा मत करना इस राज को राजी रहने दो ना प्लीज जंदीगी प्यारी है कि महबद प्यारी पहले ये फैसला कर ले जंदीग बेवी आज के बाद हम दोनों का रिष्टा गुगु और शिशी का है तो फिर मेरी प्यार का क्या होगा मेरा ये हाल करने वाला ही तुम्हें सही रास्ता दिखाएगा अंकल जी तो फिर शादी के इरादे का क्या हुआ चुप पांडे भाई हमारा वो बीस एकर जमीन वाला काम जोटका उसे पूरा कर दो ना भाई तुझे बैठे बैठे भाई आद आया क्या चामाज हो गया अब टेंशन मतले यह बताओ कि नई ख़बर क्याला है पांडे भाई याजी मंदर का उत्सब नस्दीक आ रहा है हर साल आसपास के दस गाओं को पुला कर पेट भर भोजन का प्रबंद आस्तक करते आए हैं उस मंदर में फूटी कोड़ी नहीं देने वाला मैं मुझे मंदर में आने समना किया उसने सैंक्रों लोगों के सामने मेरे दिये डोनेशन को उस पुजारी ने ठिक का रहा था मंदरी ज ठीक है चलो देखते हैं पर याद रहे कि ये उस परमेशर पुजारी का आखरे उतसब होना चाहिए अरे बहु यह शीवं कहीं दिखाई नहीं दे रहा कोई जरूरी काम है कहकर कल रात को ही वो विदेश चला गया है बाबुजी शीबू मुझे तुमसे खास विशे में बा वो बात ये है परंपरागत पीढ़ी दर पीढ़ी सदियों से हमारे हाथों से होते आया है ये प्रधान मठाधीश का कारे निर्वाह करने का इतिहास उसके देखभाल और महत्यों के बारे में तुम अच्छी तरह से परिचित हो जी हाँ बाबा मेरे पिता अपने कारेकाल म इस जिम्मेदारी को पूरी शद्धा के साथ निभाते आये थे उनके बाद मेरा चुना हुआ लेकिन आज चालीस वर्षों बाद आने वाले महाभरनी नक्षत्र के मुताबिक आने वाले समय के लिए मैं रेटायर हो रहा हूँ शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध इन पाचों अंशों को लेकर सत्वगुण, तमोगुण, रजोगुण इन सभी से कर्म सरणिये भेदानु भवह अंता आत्मा से प्राप्त होता है इसलिए बेटा, मेरे बाद, जेश्ट पुत्र होने के नाते तुम्हें इस परंपरा को आगे बढ़ाना होगा ये क्या पापा, आपको नहीं लगता इतना बड़ा फैसला लेने से पहले आपको मुझसे एक बार पूछना चाहिए था आपका काम जैसे आपके लिए इंपॉर्टन्ट है, वैसे ही मेरा काम मेरे लिए इंपॉर्टन्ट है मैं आपका ये कार ये नहीं कर सकता पापा ये सिर्फ कार ये नहीं है, सेवा है सदा भगवान की शरण में रहकर सेवा करने का महतोपूर्ण कार है पापा, मेरी ये नौकरी मुझे महिने में करोड़ों रुपए कमा कर देती है। उसे छोड़कर मैं यहाँ पर पूजा, पूरसकार, अलंकार, अभिशे करते हुए, ये तिर्थ मंगल आर्ति करते हुए, छुड़े पैसे कमा हूँ पापा। बखवास बन कर बहुत हुआ। फूजा अनुष्ठान के प्रति इतनी घिरी हुई बाते कर रहा है। परमेश्वर। देखो शीबू, तो जो भी काम करता है, करोणों रुपए की कमाई होती है, लेकिन ये सब सपनों का भल है। लेकिन भगवान की सेवा भल की उमीद किये बिना भक्ती भावना से होती है। संकट निवारन करने वाले भगवान की शर्ण में जो भी आता है उसके प्रति सर्वेजना सुखिनों भवन्तु कहकर अर्चना करने का स्वभाग्य तुम्हें अपने आप मिल रहा है बेटा। जो कारे तुम इस वक्त कर रहे हो वो कोई भी कर सकता है। तेरे जैसा साइंटिस्ट हरे गाउं में हरे गली में मिल सकता है। लेकिन गर्भ ग्रिह में भगवान को छूगर पूजा अर्चना अलंकार करने का स्वभाग्य करोणों जन्मों के पुन्य फल के स्वरूप ही मिलता है। ऐसे शुभ अवसर को यदि तुम खो दोगे तो तुमसे बड़ा मूर्खिस संसार में और कोई हो ही नहीं सकता। पुजानी परंपरा हमारे बउशिजों के हाथ से चली जाएगी। तुम भी ऐसी बाते क्यों कर रही हो माँ आज मैं आपकी बातों में आकर गलत कदम उठा लूँगा तो कल पश्चाता भी मुझे ही करना पड़ेगा। कैसे पश्चाता आपकी बाते कर रहा है तू आज तो तेरी पढ़ाई तेरी नौकरी तेरी त्रक्की यहां तक की दो वक्त की रोटी भी तुखा रहा है तो वह सब भगवान शिव के आशिर्वात से ही हैं। ऐसे शिव की पूजा रादनर करने से तू इंकार कर रहा है, मूर्ख कही का। पापा, आप जिस शिव पूजा की बात कर रहे हैं, उस पूजा को मैं ना करूँ, ये भी पुर्खो की मर्जी हो सकती है। पुर्खों, परंपरा और उत्राधिकारी के नाम पर आप मेरी बली चड़ा रहे हैं, पापा। दादा के बोये हुए बर्गत के पेंट पर मैं भाजी पर चड़ जाओं क्या। शिवू। जिन नौ ग्रहों की पूजा करने की बात कर रहे हैं, उन नौ ग्रहों के साथ मैं अपने लैब में रोज खेलता हूँ, पापा। भगवान के लिए मुझे बक्ष दीजिए, बार-बार एकी बात, ये पूजा, पुरसकार, धर्म, ये सब आपका काम है, मुझे ये सब नहीं समझ में आता, और नहीं मैं करना चाहता हूँ। बेटा शिवू, बेटा शिवू, शिवू। एलेक्स, sorry to disturb you on your holiday, खान के साथ उसके पूरे गैंग को फिनिश करके तुम्हारे इंडिया जाने के पाद, यहां Bureau of Land Management के हिसाब से, बड़े पैमाने पर फिर से ट्रक का धंदा शुरूब हो चुका है, इस बार इस धंदे को किसी और ने टेक ओवर किया, उसे खत्म करने के माफिया नेटवर्क कुछ अलग तरह से काम करता है, किसी और धंदे में जब नंबर एक का आदमी नीचे आता है, तभी दूसरे नंबर का आदमी उसकी जगे पर पहुंचता है, लेकि यहां पर इंतजार नहीं किया जाता, बलकि बंदू की नोप पर जगे हासिल की जाती ह जो पहली गोली चलाता है जीत उसी की होती है, इसलिए मैंने उसे बाहर निकाला और जहन्म भेज दिया, खान की जगे खाली होने के बाद नेटवर्क का फिर से इतने थोड़े समय में चालू हो जाना इसका सिर्फी की मतलब है, कोई और है जो खान की जगे पर पहुंच च जाओन है कर दो जटेज़ कर दो अरे अब तक तो आप स्नान शाम की आरती पूझा सब खतम करके मंदिर के लिए निकल जाते थे आज क्या हुआ जी आप इतनी देर तक सोये हैं शिवु ने आपकी बात नहीं मानी इसलिए आप परिशान मत होईए आपके बाद शिव का प्रसाद देने वाला कोई नहीं है तो क्या हुआ शिव अपने भब्तों के लिए खुद ही अपना रास्ता निकालेगा मैं कब से बोले जा रहे हूं लेकिन आप जवाब ही नहीं दे रहें क्या हुआ है आपको एजी सुनिए सुनिए एजी सुनिए सुनिए न शिवु रुद्रा शरीर से मुक्त हुआ चीव आत्मा तेरी अर प्रस्थान कर चुका है उसे ही तुनिए मुक्त देना मा मैं आज वापस जा रहा हूं मा यहां की सारी विदे संपन करने के बाद तुम भी मेरे पास आ जाना मा पापा नहीं रहे तो तुम यहां रहकर क्या करोगी मा दुद्दो आप इन्हें समझाते क्यों नहीं अगर मा मेरे पास आ जाएंगी तो इन्हें अपने दुख दर्द से छुटकारा मिल जाएगा हमारी सोच जैसे अगर सब कुछ होता तो दर्द से हर किसी को छुटकारा मिलता संसार में हर कोई हसी-खुशी के साथ जीवन बिताता ये सब कुछ छोड़ कर तुम्हारे साथ हाना हमारे लिए बिलकुल मुम्किन नहीं इतने सालों तक यहार है हम इस मंदिर और जगय को नहीं छोड़ सकते हैं यहीं हमारा अस्तित्व है तेरे पिता को गुजरे हुए अभी तीन दिम भी नहीं हुए और तु अपने फर्स को छोड़ कर जाने की तैयारी कर रहा है वहाँ सैटलाइट लॉंच होने वाला है दद्दू मेरा जाना जरूरी है देखो बेटा पिता के वचन का पालन करने के लिए वनमे गय श्री राम जी जैसा तो तु नहीं बन सकता माता पिता को कंधे पर ले जाने वाला श्रमन कुमार जैसा महान बेटा भी तो तु नहीं बन सकता बेटर है कि तु चला ही जाए अरे सुनो भाई आपके लिए खुशकाबरी है वर्षों से जो आपका दुश्मन बना बैठा था वो परमेश्वर पुजारी सीधर कहना चला गया इतना ही नहीं उसके बाद उसका उत्राधिकारी बेटा ये कहकर विदेश चला गया कि मुझे जमेले में नहीं पढ़ना है इतना अच्छा मौका हमें अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहिए छी लेना चाहिए उसे तेरे माथे पर लगाया हुआ मेरा ये भस्म मेरी किस्मत में लिखी हुई मंदिर की वो जमीन मुझे वापस ला कर देगा आज के बाद उस मंदिर का यहीं उत्तराधिकारी है और यहीं पारिश हमसे ऐसा क्या अपराध हो गया जिसके लिए तुम हमें ऐसी सजा दे रहे हो सद्यो, सद्यो से काल भैरव बने हुए हो हम श्रद्धा से तुम्हारी सेवा करते आ रहे है और तुम्हें जरा भी चिन्ता नहीं तुम हमसे ये अपनी सेवा का सवभागे क्यों छीन रहे हो बताओ भगवन बताओ अब तुम ही हमें कोई रास्ता दिखाओ उपनी और ये कि अपनीफकन आारफ्मना-पालस बतां जारिम्ना-पणारे सो पहले थर्म दिखाओ आम और जाथ के ये इत्साफट टाव को अब ते? आम पने हुट नए दुरिय। हुट खुरिय। हुट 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 पुरिय। रुक जो यह तम लोग क्या करने जा रहा हैं पिछले चार सालों से इसी मंदीर में सहायक पुजारी बन कर सेवा करने वाले पुजारी को हम मठाधीश की कुरसी पर बैठाने जा रहे हैं असान हो वोकार इनके वन्षोजोगा है पुराने मठाधीश का पुत्र हुआ तो क्या हुआ हम इससे अपना मठाधीश नहीं मानते इसमें उस पद के लिए कोई योकिता है क्या मैं ही अगला वार इसमें ऐसा कोई तावा ठोकने के लिए ये कोई तुमारे पूरवजों की जागिर नहीं है सिर्फ जागिर की बात होती तो मैं उसे छोड़ देता ये अस्तित्व की बात है हमारे पूरवजों का अस्तित्व उस स्थान में बैठने के लिए तेरी क्या उकात है तुझ में क्या योकिता है तब ये क्या जादना है पूछो ऐसा क्या भूरू जी सारी जंता के सामने ये परिक्षा हो जाए अभी की अभी फैसला हो जाएगा हमारे धर्म में देवाले मतलब एक सशक्त विवस्था है यहां सिर्फ विश्वास पर ही सब कुछ नहीं चलता मुख्य द्वार से लेकर गर्व ग्रिह तक हमारे कुल देवता से लेकर अंतिम पंक्ती तक पग पग पर नियम शास्त्र का अंश होता है देविये शक्ती को केंद्रित करने के लिए सिर्फ मान लेने या भावना को पालना ही काफी नहीं होता उसके लिए रिशियों के दिये हुए ज्यान की प्राप्ति होनी चाहिए अर्चना करने वाले के प्रार्थना अगर सही है तो तबेले का पथर भी शिव बन जाता है लेकिन पूजा में अगर रत्ती भर भी चूख हो तो शिव को शिला बनते देर नहीं लगती संसार के मोह माया में भठके हुए तुम हजारों साल का इतिहास रचने वाले इस मंदिर में किस तरह मठाधीश का कारे समालोगे मैंने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमारे धर्म को चोट पहुँचे स्वधर में निधनम शया ऐसा गीता में लिखा है नित्या नुष्ठार और पूजा अर्चना में किसी तरह की कोई चूक नहीं होगी ये वचन में देता हूँ खुशी की बात है तुम्हें शास्त्रों का ज्यान ही नहीं है फिर तुम मठाधिश का कारी कैसे करपाओगी भागवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है तस्माज शास्त्रम प्रमानांते वर्तते कामकारता हन्ता ये चौदवे अध्याय में कहा है उन्होंने शास्त्रों की ज्यान के बिना बन मुताबिक उसका उचरण नहीं करना चाहिए ऐसा श्री कृष्ण ने कहा है क्या ये पता है तुम्हें ये चौदवे अध्याय में नहीं बलकि सोलवे अध्याय का तेश्वा श्रों है एच्चा शास्त्र विदी मुतसंजे वर्तते काम करता है न ससित्य मवापनोती न सुखम न परांगतम कहकर शास्त्र के विधान को छोड़कर जो कोई अपनी अच्छानुसार पाठ करेगा उन्हें सिध्धि प्राप्त नहीं होगी सुख प्राप्त नहीं होगा औरना ही परमगति प्राप्त होगी इसका तात पर ये ही है अब सुनिए 24 माशलोक इसका आर्थ है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए शास्त्र के आधार पर इसका निड़ने होना चाहिए अपनी स्विधायतु कोई भी अनुचित कारियन नहीं करना चाहिए गीता में भगवान ने इसी सत्ति को प्रतिपादित किया है वो सब तो ठीक है, सही कर्मों को कौन सा धर्म शास्त्र प्रमाडित करता है, क्या तुम्हें पता है? उस शास्त्र में विशेश तीन विधिया है निगम, आगम, स्मृति निगम का मतलब है वेद, आगम का मतलब है धर्मशास्त्र स्मृति का मतलब है मंत्र, तंत्र, विज्ञान सारे कर्मों का निर्मान प्रतिस्थापना अर्चना सारे विधिविदान आगम शास्र के अनुसार ही होने चाहिए निगम मंत्रों का उच्चारण अगम जैसा ही होना चाहिए जिस कार्य का निर्मान आगम शास्र के अनुसार हुआ है उसी विधान के अनुसार पूजा अर्चना होनी चाहिए हमारा देवाले शिवाले के अनुसार ही बनाया गया है और हमारे शिवाले मुख्यतह 28 प्रकार के होते हैं कारण कामिका, योग चित्य, दीप, सुक्ष्व, सहर्षरा, आधी-ाधी हमारा मंदिर कारण कामिका पध्धती से बना है उसके लिए माता की आराधना और श्री चक्र की स्तुती श्री विध्या के संप्रदाय के अनुसार ही होनी चाहिए शिव के अनुसार, पंच ब्रम्ह मतलब कौन है? शिव का पंच मुख भी पंच ब्रम्ह है उनके नाम है सद्धे जोता, वामदेव, अगोर, तत्पुरुषा ईशान और इन पाँच मुखों से ही न, म, शी, वा, यह नमशिवाय से ही पंच अक्षर मंत्र उत्पन हुआ है इन पाँचों मुखों को चैतनी देने वाला शिव ही पंच मुखों कर संसार का नायक है अच्छी बात है, और एक छोटा सा प्रश्न, शिवम राज को नहीं? कोई कले नहीं, किसी का वद नहीं, असत्य वचन नहीं, कोई एहंकार नहीं, किसी का उपवास नहीं, स्वयम की प्रशंसा नहीं, औरों का अपमान नहीं, यही आत्मशुद्धी है, यही भैरव की सिद्धी है और यही है परमपता परमात्मा की अम्रित्वर्ण। ब्राहमन कुल में पैदा होने वाले और भेदभाव का तिरस्कार करने वाले सब में समानता लाने वाले बार्वी शतापती में पैदा हुए वस्वाराजी के बारे में ही आप पूछ रहे थे क्या। बिलकुल, सनातन धर्म ने ही मूर्ती को पूजने के प्रथा की शुरुवात की थी, तब से शिव के आगे बैठे हुए है नंदी महाराज, उसके बारे में बता हुए है। धर्म का शद्धा से पालन करने पर ही श्वर प्राप्त होता है। नंदी महाराज के दर्शन के बाद ही शिव की पूजा होनी चाहिए। धर्म का रक्षक ही भगवान है। भगवान को देखकर सत्य आचरन करना ही धर्म है। शिव पर द्रिष्टी रखने वाला भक्त मानता, भश्म धर्म तीन रेखाओं में ही क्यों होता है। उसे आड़ा खीचने का कारण क्या है। ओमकार में आकार, ओमकार वकारों को रिगवेद, साथ ही यजुरवेद और सामवेद को ब्रह्मा विष्टु महेश्वर जी का प्रतीक मान कर भश्म की तीन रेखाएं माथे पर लगाई जाती है। माथे की लिखाओट को शुब बना कर उसे परिवर्तित करने की शक्ती भ आने वाले संकट का संकेत होता है। ललाट की रेखाओं के अनुसार ही भस्म को भी आडे रूप में लगाया जाता है। धर्मस्तु जयस्तु अधर्म नाशस्तु शिवो रक्षितो शंभो शंकरा हरहर महादे। क्वूश्ट करने कन अनुमके नाशस्तु अरिपराओं कभशाण भी आमरे महादय है। युलोग नाशस्तु अरिया चुषितू कर दो कर दो शिवां बेटा हाँ माँ मेरा चनम सार्थक हो गया बेटा बड़े बड़े विद्वान लोगों के पूछे गए सवाल निगम, आगम, भगवद गीता, वेद और पुरान, अर्चनाविधी, विधान सब कुछ तुमने इतने सरल तरीके से कहा है इसका मतलब भगवान शिव ने ही मेरी कोक से जनम लिया आज में धन्य हो गई बेटा मा, तुम ही मेरी प्रथम गुरु हो जब तुम तुलसी तुलसी दुर्गा भद्रा कहकर व्रिंदावन की परिक्रमा करती थी तब मैं तुमारी हर बात सुनता था जब मैं तुमारी गूद में बैटता था उस समय तुमारी सुनाई पराणे कताय मुझे आज तक याद है दद्दु मुझे अपने सामने बैठा कर गीता का सार वेद उपनिशद श्यो पुरान सुनाते थे मैं खेल खेल में ही उसे याद करता था मा दद्दु संध्या के समय मुझे गायत्र मंत्र सुनाते थे जिसे मैं कविता की तरह याद कर चुका था संसार के किसी भी कोने में जाता हूँ महा पर भी मैं संध्या वंदन करना कभी नहीं भूलता मा हमारे पूर्वजो का वो मंदिर हमारे लिए अमूल्य धरोर है और शिव की सेवा ही हमारा धर्म है अगर कोई चल कपट से उससे चीन्य का प्रियास करेगा तो मैं ऐसा कदाचित नहीं होने दूगा शिवम बेटा इस घर का बड़ा बेटा बनकर हमारे वन्ष का ही नहीं बलकि तुमने परंपरा की भी रक्षा की है पितरों को हर वर्ष पिंड दान करने से कहते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ती होती है नहीं आज तुमने भगवान की सेवा के लिए हाथ हागे बढ़ाया है न इसलिए आज उन सभी आत्माओं को सच में शांती मिली होगी तेरा पिता कहता था तेरे कदम कहीं पर भी नहीं टिकते हैं लेकिन आज उस भगवान की चरण में तुझे सदा के लिए स्थान प्राप्थ हुआ उस श्रिवा के पास आज तक एक ही नंदी था लेकिन आज के बाद 20 है तू दूसरा नंदी है बेटा तू दूसरा नंदी है हम लोग क्या-क्या सोचे थे, क्या-क्या प्लान बनाये थे, सब का सत्यानाश हो गया बिन्हा वारिस के मठाधीश की जगह पर आपने अपने आदमी को बैठाना चाहा तो वो भी मिट्टी पलीद हो गई को लेल से निकला पत्थर निशाने पर लगे, तो ही किसी ने ताली बचा कर सारे पंच्चियों को खेट से उड़ा दिया अब उसे नहीं जीना है, उसे जीने का अधिकार नहीं है, कुछ ऐसा करो कि वो खुद इस पद को छोड़ कर चला जाए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, उसके बाप के मुँँ में मिट्टी हमी लोगों ने डाला है मंदिर की चावी, गर्बग्री की चावी, खजाने की चावी, सेवा सतकार से लेकर भगवान की आभुशन तक का हम लोगों ने डुप्लिकेट बना रखा है इस हाथ से निकाल कर इस हाथ में रख दिये, तो सब खत्म, मंदिर के तमाम जागीर और जिवरात के मालिक हमी है, हमी है मालिक भूद्दार विदेशों में घुमने वाला शिवम राज इतना बड़ा विद्वान होगा, ये बात मैंने कभी सपने में भी नहीं सोची थी वो अपने बाप से भी दो कदम आगे है, तुमने देखा नहीं इतने साल इस गाउं से दूर रहने के बावजूद वो कैसे उस दिन पैपैपैपै कर रहा था जो भी हो, अभी हमें थोड़ा सत्रक रहने की जरूरत है, वरना पासा कहीं उल्टा ना पड़ जाए जब तक परमेश्वर पुजारी जिंदा था, तब तक हम ऐसे किसी को भी चैन से नहीं रहने दिया, उसके मरने के बाद ऐसा लगता है चोरों ने सीची टीवी कैमरा ही चुरा लिया साक्षात परमेश्वर के ही दर्शन हो गए, आप यहां किस की प्रतिक्षा कर रहे हैं? नंदी महराज केवल शिव की प्रतिक्षा ही करते हैं हम भी वह ऐसे ही हैं, मंदिर की रक्षा करने के अलावा हम पुछ नहीं करते हैं बिल्कुल, किसने कितनी चोरी की है और कहा कहा हाथ मारा है, अकाउंट्स देखने के बाद सब पता चल किया है अरे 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 अरे, भगवान के अकाउंट में बैमानी करने वाले की आखे चली जाती है जो इश्वर को धोका देता है गुरू जी, उसके शरीर का एक भी इसा सही सहामत नहीं रहता ओ अच्छा, तो फिर आप ठीक ठाक कैसे हैं? क्या मतलब, आप कहना क्या चाहते हैं, कि हम इस मंदर के इसा में गोड़ाला करते हैं? मैं कसम खाकर कहता हूँ, एक छुटा पैसा, एक पैसे को भी नहीं चुआ मैंने बिल्कुल, तुम्हें पैसे को नहीं चुआ, लेकिन रूपियों को निगला है, वो भी करणो रूपय है तुम कहना क्या चाहते हो, हम लोग अकाउंट्स में एक एक पाई कही साब रखते हैं अकाउंट्स क्या मैं तुम्हें बताऊं, प्रिसाद, अभिशेक और दीपक के लिए 50 किलो घी, और वो भी किस मूल्य पर साड़े 400 रुपे परती किलो, अर्थाद 25,000 रुपे परती दिन, एक माह का 6,75,000 रुपे और एक साल का 21,000 रुपे होता है अकाउंट्स में तुम लोगों ने लिखा है साड़े 3 करोड़, इसका मतलब है तुम लोगों ने जूट बोलकर 2 करोड 59 रुपे हरपा है इसके अलावा छोटी मोटी चीजों को मिला कर होता है 30 करोड रुपे साला ना लेकिन अकाउंट्स में तुम लोगों ने लिखा है 60 करोड़, तुम पुराने हो इसलिए अपमान नहीं करना चाहता मैं तुम्हारे सामने एक बड़ा प्रस्ताव रखता हूँ, तुम लोग 30 करोड एक साथ मन भरो, 30 दिनों का समय देता हूँ एक करोड रुपे रुपे रुज के हिसाब से 30 दिनों में भर दो और नहीं भरे तो? जब तक ये मेरे कंधे पर है, मैं भगवान का पुजारी हूँ लेकिन अगर मैंने इस अस्त्र को कमर से कस लिया तीस करोड, 30 दिनों में चुका दो, ऐसा हम सब को धमकी दे कर गया है वो तो शिया मनाओ कि अब तक वो सिर्फ एकाउंट की फाइले देख रहा है अगर उसने हमारी पुरानी फाइले खोल दी ना, तो हम तीनों जन्द हर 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 महादेव के पास पहुंच जाएंगे अभी अभी तो उसने भगवा कप्रे कंधे पे डाला ही है पाताल चले जाए तो भी नहीं छोड़ने वाला है वो हमारी भणाई इसी में है कि हम टाइम पे पैसा लाटा दें है, तुमारा दिमाग खराब हो गया है क्या? पहले तुशान से कहता था, हम इन्वेस्ट करेंगे, उससे हम करोडो कमाएंगे, बड़े-बड़े कॉंपलेक्स बनाएंगे, इसलिए हमने सारे पैसे इन्वेस्ट कर दिये नहीं दिये तो वो क्या भी गाड़ लेगा? उसे उसके बाप के पास भेज दिये तो अपने चेले लोगों को खंबा पिला कर छोड़ दूँगा, और चेखने के लिए उससे पेश करूँगा, तो मेरे चेले लोग उसकी बस हड्डियों का टुकडा छोड़ेंगे हड्डियों का टुकडा ही चाहिए झाल झाल जाल झाल क्यांत। म 선ba conditional हम ठनल आए हुआ है हम जए हिए अपको अपको कमेंड़ीर और स्भीटे हर जब देर्गेज के घड़ कि आमेंड़ीर जड़ें़ा मेंड़ीर जड़ा सिरुए जड़ें कर आपको लड़ें़गा कर दो दो कि बड़ी बड़ी पाते करता था क्या कर लिया तुरे क्या किया वापस आ गया जाने इसे दो गुता जी अब देख क्या करते हैं अब देख लिया ये काम तुम जैसे चिंदी चोरों के बसका नहीं है इसके लिए तो किसी बड़े किरों को सुपारी देनी ही पड़ेगी फर्म पूरा चेक हो गया क्या है हो गया है बाई सामने से हमें कंफर्मेशन में मिल गया है अमाउंट का क्या हुआ ट्रांसफर कर रहे हैं बाई ओके मुनीर का है देखा सौ साल तक नहीं मरेगा ये मुंबई से एक डील मिला है भाई एक पुजारी के लिए इस तरह की चिलर डील में हाथ नहीं डालने का कितनी बार समझा है मैंने करोडो का डील है भाई एक पुजारी को टपकाने के लिए करोणो रुपे की डील इसलिए उसका फोटो फैक्स करने को कहा है इंट्रेस्टिंग, स्नेक, जाके ज़रा चेक करो, फैक्स आया है किया, इस काम को करने के लिए मैं खुद ही जाऊंगा एक पुजारी को मारने के लिए हमारे दंदे में पहली बार करोडों की सुपारी मिली है मिशाना चुकना नहीं चाहिए निशाना सीधे उसके सर पर लगाना, जरा हम भी तो देखें, ये करोडों की चीज है कौन ये वापस आजाओ रे, वापस आजाओ ये चुंपन भिष्रूंख दीक्षण मांकि ओक्रम संहार्यक दमशिस्टा रक्षन थर्मार्थस थापण सुश्थ। चेदन दुगार पमसन वैरिज्डुमपन this किसवत्र सथन् WAS OUT कर दो कर दो कर दो कर दोे कर il कर दोम चेडना ठिकार्-थंषन वैरिजु recommended, विश्ण खिणि गोड़न स्थारा येक्डम! सिश्ड रक्षन थर्मार्थ स्ताप्ण! ाsten चेडना ठिकार थंषन मैadore जूम्पन विशुद्धती शनम् सोत्रम संहार येग्डम सिष्दवर्प्षण ठ कfalपन मुष्दवर्च Φनाच चेधड़ संहर तकल्ट सुद्धती शनम् иях म्यांजुद्धती किैस्द जूम्पन विशुद्धती सोत्रम संहार येग्डम बाबसू, बाबसू, शीकरा थो, तो, तो, पोजरो, तेजरो, सुक्षण धीजरो, पिलेया थो, तो, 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 एथो, पुरिये तो, ने भाफ। मेरे बनमा, नो तड़ पाडबा, इंतजार है बस तेरा, नजर मिला, दिल चुरा, तो बेश कीमती ही रा मेरा है मौका, मार ले चौका, ना देना मुझे धोका, हुई दिवानी, शुरू कहानी, कर तुझे है किसने रोका दैड मॉम को भुला दिया, भाई का रास्ता मोड दिया, बॉइफ्रेंड को छोड दिया, सब से रिष्टा तोड दिया अब ढूनो मैं नौटी बॉइस को, दिल मांगे बस जर्टी बॉइस को पाईडिंग सिने मा भुला दिया, लब स्टोडी को मूड दिया, ट्रेजेडी को छोड दिया, पंग से रिष्टा तोड दिया अब देखूं बस होड़ी सेने मा दिल मांगे बस जर्टी सेने मा मस्त मस्त मुन्ना, हट हट मुन्ना, मैं बनी हूँ तेरे लिए मुझे कोई चुन्ना देखो मेरे लटके, दिखाऊं मैं जटके, आजा मेरे जंग तु भी कर ले तो न तो न मेरी एका दिल अदा, कर दे तुझको मुझे पे फिदा होटो का रस जिसे पिलाओं, गरहा भी बन जाए गोड़ा तु मेरा मजनू, मैं तेरी लैला कर देगी तुझे पे जादू, ऐसी है मेरे खुश्बू तेरी मस्त जवानी से, आजा राजा खेल तू मुझे में हैं सोपवे का नशा, पीएगा वो पाएगा सदा और कुट हुआ पूरा दा, फेस्बूक के पीछे जमाना त्विटर ना आई चला दा, वो सब पे मारे सबता ना इससे बहतर है डेटिंग कर लो, फिर उसे बाहों में भर लो डैड मॉम को भुला दिया, भाई का रास्ता बोड दिया बॉइप्रेंड को छोड दिया, सब से रिष्टा तोड दिया नजरे बिला दिल चुरा तो बेश की मती ही रा बिला है वोका मारे ले चौका ना देना मुझे धोका भुई दिवान शुरू कहानी कर, तुझे है किसने रोखा शेक प्रेंड दान्स नहीं पता, भरत नाट्यम में हुई खता कुच्ची फूडी बॉरिंग है, बैली सालसा नहीं आता भूल बजा, शोल बजा, फिर मेरा जलबा देखतू सब को पीछे छोड़ दू हर को ही ताली ये बजाए, कबर को यो मटकाओं जवा दिलों की मैं हूँ अर्दू आज्या मेरे तू भीरू बरू मुझसा ना को ही तू जा, करेगा दू मेरे बूजा तुनिया रारी सम भूल जा, मेरे रंग में तू भूल जा कर ले बच से तू दिलदारी, मुझको प्यारी तेरी आरी डैड मॉम को भुला दिया, भाई का रास्ता मोड दिया, बॉइप्रेंग को छोड दिया, सब से रिष्टा तोड दिया विदेश में अपने देश का गाना सुनकर, मेरा दिल बाग बाग हो गया, बहुत खुशी मिली है मुझे आपकी तारी? मवाली बॉइ तुम अपनी खुशी के लिए गाती हो या फिर मैफिल की खुशी के लिए? दोनों के लिए, क्या है न ये मेरा पेशा है यहां गाकर कितना कमा लेती है? मुझे सिर्फ ले जाने का इरादा है या फिर खरीदने के इरादी से आए हो तुम इरादा जो भी हो अगर नहीं मानी तो उठा कर ले जाओंगा स्टाफ बना कर रखोगे या अपने दिल में बसने का मौका दोगी? मेरे दिल में पैसे रहते हैं चाहो तुम के साथ खेल सकती है बोलो चिल्लर में खेलोगी या लाखों में? ऐसा क्या काम करते हो जो इतनी कमाई है? लोगों की जिंदगी का सौधा करता हूँ तुम नहीं समझागी क्यों? स्नैक तुम मुझे बहुत अच्छी लगी मैं तुमसे कुछ नहीं चुपाऊंगा ओम क्याता हूँ सौफित अप्रश्ट सौफित चुपाँ सौफित लाख भूपन सौफित सौन सौन तुम बटो अब तो अब अब निक्स शेंस अब को नाएगा बताओगी ग्राउंड पर प्लेयर्स मेरे कहने के मुताबिक ही आते हैं वन बॉल टू गो, शिक्स रन्स टू विन, लास्ट विकेड, कम ओन, कम ओन, कम ओन, कम ओन, कम ओन, बॉल्ड, वाउ, इस मैच फिक्सिंग में, तुम कितना पैसा कमा लेते हों, मैं गेम फिक्स करता हूं पैसा कमाने के लिए, पबलिक को उल्लू बनने के लिए, उन लोगों के लिए क्रिकेट ही सब कुछ है, और मेरे लिए पैसा, टीम जीतती है, तो पुरा देश सेलिबरेट करता है, और हार तो सभी मूँ लटका लेते हैं, और इस्पेशली ये जो इंडियन प्लेयर्स है न, उन लोगों को हार्ड कैश नहीं चाहिए, और थ्रेटनिंग कॉल्स भी नहीं चाहिए, उनके होटल के रूम में चियर गर्ल्स को भेश कर उसका हम फुटेज बनाते हैं, और फिर सारे प मिटिजन, टेंशन, डिप्रेशन और सेप्रेशन की आग में चलता रहे, पूरे देश भर में असली नकली के फर्क ना होने वाले फेक करेंसीज चलने चाहिए, पूरे इंडिया की आर्थिक स्थिती को मुझे छिन भिन करना है, देश का हर एक इंसान पैसे पैसे के लिए म हेलो भाई, लास्ट मन सिर्फ नौर्ट जोन का ही काम हुआ था, सिर्फ दो सो करोड की रेवनियू जन्रेट हो पाई है भाई, इतना कम होने के बावजूर, इस महिने का कंसाइन्मन अभी तक नहीं आया है, सैम्यूल, इब्राहिम, शेट्री, वाहिद, अब तक किसी ने भी कॉ लाड़ी है, जो काम किसी के बसका नहीं, उसमें वो बेजिजख हांट डालता है, फस्ट टाइम, मिडिलिस्ट, साउधिस्ट, वेस्टन माफिया, इटालियन माफिया, सबको उसने खुश रखा हुआ है, टनो के हिसाब से माल सप्लाई कर रहा है, वो भी कम रेट में, शॉ कबजे में ले लेगा, उसे ऐसा मौका मत दो भाई, मैं ही उसे जाकर भून देता हूँ, तुम्हें जाने की जुरूरत नहीं, स्नेक, यू आराइट, हमारा कोई भी आदमी जाएगा, तो वो अपना प्लांग चेंज कर देगा, इसलिए तुम्हारा जाना बेटर है, तुम्हाराइट! कर दो कर दो कर दो माल तुमने सप्लाय कर दिया है ना कल दो-बूब निकलो यहाँ से ओ जाने के लिए बहुत तकलिफ हो रही depends है तो लो यहीं पेमेंट है रास्ते के खर्चे के लिए मेरे दिया माल के लिए और रास्ते के खर्चे के ये गॉइन बहुत कॉस्ली है थोड़ा सा चीप चाहिए था मुझे और सबसे सस्ती तुम्हारी जान है प्वार क्या अटुम्हार भॉड़ार थान है प्वार क्या अजए बहसे खाल豆 है अबेस बाल THIS फिर कोश्माय को भ Import है झाल झाल यूमन ट्राफिकर्स, ड्रग डिलर्स, आर्म सप्लायर्स, सब को एक साथ बुला कर मारा है, मतलब वो बहुत चलाक है भाई, हमारी कमपनी डूब रही है, पुरा नेटवर्क बिगार दिया उसने, आप उसे नेगलेट कर रहे हैं, तब ही वो बहुत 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 ब वो उचल रहा है, मैं उससे मिलना चाहता हूँ, मुझे उसे एक बार देखना है, मीटिंग फिक्स करो, अलेक्स, अलेक्जांडर, हाँ, मैं सोच रहा था तो को इट्रैलियन, अमेरिकन या फिर ब्रेजिलियन होगा, उस दिन तु फिक्स किये हुए टाइम पर नहीं पहुचा, उसी वक्त मैं समझ गया, कि तु पक्का 99% इंडियन है, तुझ जैसे परदोसी लोग टाइम को फॉलो करते हैं, और हम जैसे इंडियन को टाइम फॉलो करता है, रियल डॉन को देखने के लिए तु दस मिनिट पहले आया है, जरा अपनी घड़ी तु देख ले, एक चोटे मोटे गैंग को मार दिया तो अपने आपको बहुत बड़ा डॉन मत समझ, हाँ, इस माफिया नाम के सागर में कितनी ही मचलिय लेकिन इन सब के बीच खतरनाक शार्क मैं ही हूँ, फिर भी तेरी हिम्मत की दाद दी नहीं होगी, इस डॉन को देखने के लिए तु अकेला आया है, वो भी बिलकुल नियाद था, तुम जैसे डरपोग लोग अपने आज़ पास पॉड़ी गार्ड और गन्में रखते हैं, मैं खुद एक हथियार से कम नहीं हूँ, तो मुझे गन की क्या जरूरत? मेरे एक फोन पर मैच फिक्स हो जाता है, कौन सी फिल्म में कौन हिरोईन होगी ये डिसाइड मैं करता हूँ, जहां चाहूँ जब चाहूँ बॉम ब्लास्ट करवा सकता, लेकिन तेरे अंदर के गड़्स और इंट्रिजन्स को देख कर ऐसा लगता है कि मुझे तुम जैसा एक साथ ही चाहिए, मेरे साथ आजा, तेरे लिए भी अच्छा है और मेरे लिए भी, एक पते की बात कहता हूँ सुन, एक देश में एक ही राजा होना चाहिए, एक म्यान में एक ही तलवार होनी चाहिए, और एक माफिया में एक ही डॉन होना चाहिए, जो कि मैं हूँ, वो तुने क्या कहा था कि इंडियन्स को टाइम का सेंस नहीं है, ये सेंस नहीं है, वो सेंस नहीं है, हम, ज़रा पीछे देख, है पुलीस हम दोनों मिलने वाले यह खबर पुलीस को मिल चुकी थी तो वो हमसे उलश ने आ गई हम दोनों में से जो बच निकलेगा वही कहलाएगा रियल डॉन एसके हुआ है किण्येंग अ्ट अटे मये संप कि अपकत कि अपकत कि अपकत का नफब कि उते हुआ है झाल झाल इस तरह से पिछले पच्छी सालों से हमारे देश पर ही ऐसे अटेक पर अटेक क्यों होते जा रहे हैं। झाल झाल झालोदी, आलाओदिन खिल जी, महमद गोरी, पाबर, औरंगजेप, चंगेज खान से लेकर, आजकल की जमाने में दाओद बराहिम, छोटा शखील, अफजल गुरूद, अजमाल कसाफ, यासिर भटकल, साथवी शतादी से लेकर 21 जिजमें तक हमारे देश पर हमले हुते आये हैं सर। पिछले दिनों हमारे देश पर जो हमला हुआ था। उसके पीछे आमान उॉला खान का हाथ है सर। वो माफिया का खेल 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 रहा है तो हमें भी माफिया का खेल खेल खेलना चाहिए। टेर्रिजम hी है। उस तिन तुम्हें खान को शूट करने के बाद उसके गैंग के बचे हुए लोग तुम्हें कहां मिलेंगी ये इंफरमेशन में ने तुम्हें दी उन समको फिनिश करने के बाद तुम इंडिया लोटाएं मैं भी निकलने के बारे में सोच ही रही थी कि तभी मुझे मुझे मुनीर मेरा और बरलीन रोम ले गया वहां खान को दफनाने के तयारी चल रही थी सबसे शौकिंग बात तो ये हुई कि मेरे सामने अमनुला खान की डेट बोडी पड़ी होई थी और उस डेट बोडी पर अमनुला खान ही फूल चड़ा रहा था तुमने जिससे मारा वो उसका डुपलिकेट था मैंने तुम्हें ये बताने के पूरी कोशिश की बच इट डिन्ट हैपन वो मर गया ये खबर बिल्कुल एक आग की तरह पहल गई उसे हर कीमत पर अपनी मौत का बदला लेना था वो तुम्हें माफ करने के मूर में बिलकुल नहीं था उसकी दिल में बदले की आग बढ़ती जा रहे थी वो दुनिया के हर कोने में तुम्हें डोन रहा था उसका सिफ एक ही मकसद था तुम्हारी मौत कुछ दिनों के बाद उसे बिहारी गैंग से किसी को माने की करोड़ों की सुपारिक उनकी भेजे हुए पैक्स को देखकर मैं पूरी तरह शॉक्ट हो गए प्रीस्ट के गेट अप में वो तुम ही थे या कोई और ये मैं नहीं समझ पाई एक पल के लिए ऐसा लगा प्रीस्ट का गेट अप शायद किसी मिशन के लिए तुमने चेंज किया हो मैं पूरी तरह कन्फ्यूस थी मैं किसी को फोन नहीं कर पाई मैं पूरी तरह मजबूर थी मुझे उस वक्त सिर्फ एक ही चीज सूजी कि उन्हें किसी भी हाल में तुम्हारी तस्वीर नहीं मिलनी चाहिए फाइनली मुनीर तुम्हें मारने के लिए इंडिया आ रहा है जैसे ही ये बात मुझे पता चली मैं किसी तरह वहां से निकल भागू और तुम तक पहुँच कर तुम्हें बचाना मेरा मिशन बन देगा इस इनकंप्लीट ऑपरेशन को कैसे कंप्लीट करोगे इसे आपको ही कंडिन्यू करना पड़ेगा सर ये तुम क्या कह रहे हो दरसल बात ये है सर पताजी के सौरगवास के बाद मंधिर की सारी जिम्मेदारी मेरे कंडों पर आ गई है लेकिन ये भी तो तुम्हारी जिम्मेदारी है मैं नहीं हूँ तो क्या हुआ सर इस काम को पूरा करने के लिए यहाँ पर एक से बढ़कर एक आफिसर है लेकिन वहाँ मेरे सिवा कोई नहीं है सर मैंने अपने घरवालों से वादा किया है उन्हें प्रॉमिस किया है अपना बचा हुआ जीवन मंदिर को समर्पित कर दूगा क्योंकि हमारे पूर्वजों का वो मंदिर सदियों पुराना है जिसके हिफाज़त बहुत जरूरी है सर I am very sorry to resign from my job सर नमस्ते अरे कैसे हो शर्मा जी मैं ठीक है घर में सब कुशल मंदर सर भी लोग ठीक है हाँ आपका पोता रॉका एजेंट है यह सुन कर बड़ी थूश्य है यहीजे बाबुजी मैडम जी नमस्ते आपके पोते के बारे में आपको पहले से पता था अरे नहीं लेकिन वो जो भी करता है अच्छा ही करता है वो घर पे है क्या मुझे उनसे मिलना था वो उपर है तुम्हारा इंतजार कर रहा है जाओ मिलो जे ठीक है सर, मुझे आपको कुछ बहुत ही जरूरी बातें बतानी है हाँ, जरूर बताईए सर आप रिजाइन करके आये हैं, मुझे ये बात पता चली है लेकिन उसे एकसेप्ट ना किया जाए मैंने बड़े अधिकारियों से S.R. रेक्वेस्ट किया है उसका कारण ये है, कि आजकल जो क्राइम चल रहा है उसे हम लोग कंट्रोल करने की बहुत कोशिश कर रहे है लेकिन कामियाबी नहीं मिल रही है सिर्फ इतना ही नहीं इस मंदिर के जमीन पूरे सौ एकर तक फैली हुई है और इस पवित्र जमीन पर चंदन के लगणियों के स्मगलिंग हो रही है ऐसा कंट्रेंड आपके फिता जी ने दिया था जो अभी तक पेंडिंग पड़ी हुई है सर इस सारे काम के पीछे भूतनात का हाथ है सर उसकी पहुच सेंट्रल तक होने की वज़ा से हम उसका कुछ भी नहीं विगाड़ पा रहे हैं सर आपने जिस तरह से इंटरनेशनल माफिया को धूल चटाया है उसी तरह से इस केस को भी हैंडल करेंगे तो हमारे डिपार्टमेंट को भी हिम्मत मिलेगी सर आप एक काम कीजिए सर इस ओपरेशन के लिए मुझे दस अच्छे काबिल आफिसर्स दे दीजिए आगे क्या करना ये मैं देखता हूँ बदेखता है तुम्हारी एतनी हिम्मार देवस्थानों पर कब्जा वो भी मेरे होते वे देवस्थान पर नजर डालोगे मिनिस्टर्स आप तुझे छोड़ेंगे नहीं अब एक घंटे के अंदर तेरा वही मिनिस्टर इनिस सलाखों के पीछे रहेगा जल जा अंदर जाओड़्यूर झाल, झाल पाँड़्यूर के पहार। सबस्क्राइब माथे पर भस्म लगा कर इस भूत नाग की जॉकट पर आखिर तू पहुंची गया इसके टुकडे टुकडे कर दो दूसरों के माथों पर भस्म देख कर तेरे तन बदन में आग लग जाती है नो ले जाओ इसे इतने बर्सों से गवन किया हुआ करोड़ों रुपिया चांदी सोना हीरे जवारा सब लाका हम फिर से मंद्री खजाने में जमा कर देंगे हमें अरेस्ट करके हमारी बेज़ेदी ना करो माही बाहरा तुम लोग आस्तिम के साप हो देवाल है कि बदनामी ना हो इसलिए इस बार तुम पर कोई कारवाई नहीं कर रहा हूँ बहतर होगा यह गाउं छोड़ दो और पांच घंड से मैं तुम्हारा यहीं इंतजार कर रहा है कहा गई थी स्नेक हाई स्टडीज के लिए इंडिया आई हुए 300 जिहादी स्टूड़न्स के रहने का इंतजाम करने के लिए मैं वहाँ गई थी और कोई सवाल यह स्नेक नहीं है तुझे अंदाजा भी है कौन है हां मेडिवकर टुपड़णाई है ला र ला श्कौड़ मैं तुझे जांदे लूबाप मेirlBothji अपनी दे है वो मुझे कभ़े दोक़ा ने देसकती मेरी जिंदगी का मकसद तो यही था कि तुझे मौत के घाट उतारूँ जिस दिन तू माफिया से टेररिजम में टरन हुआ, इंडिया पर अटैक शुरू कर दिये, उसी दिन शिवम ने तुझे टार्गेट बना कर अलेक्स बनकर यहां एंट्री ली, तेरी माफिया से तुझ यही दूल जटाई, तुम्हारे डुपलिकेट के बार में हमें देर से पता चला, इसलिए अब तक तेरी सासे चल रही है हलो, एए, मेरे डुपलिकेट को मार कर यह मत समझना कि तु जीत कया है, सारे इंटरनेशनल माफिया मेरे नाम से थर-थर कापते हैं, समझा? अच्छा सुन तू एक काम कर, तेरे मरने की दिन बहुत करीब आरा है, इसलिए तू ऐसा करकी, सारे अंडरवर्ड वालों को अपनी मौट की दावत दे दे, हाँ? कोई कमी मत करना, कोई कंजूसी नहीं, उसके बाद तू निकल जाना, ठीक है न? अबे अकल के दुश्मन, उससे पहले मैंने मंदिरा को क्यों मारा, ये सवाल नहीं पूछेगा, क्या? मेरा धंदा, मेरी इमेज, मेरा कारोबार, सब कुछ बरबाद करके तू कहीं जाकर छुप जाएगा, और मैं तुझे ऐसे ही छोड़ दूँगा, तू इस गलत फहमी में जी रहा है, क्या? मैं जिन्दा हूँ, ये जानने के बाद तुझ में मेरे सामने आने की हिम्मत ही नहीं है, मंदिरा की जान मैंने ली है, ये सुनकर भी, बदला लेने के लिए तू मेरे पास नहीं आएगा, इतना बड़ा नामर्द है तू? इस मंदिर के जिम्मेदारी मेरे कंदों पर नहीं होती, तो मैं महाँ जरूर आ जाता, तेरे आने तक इंतजार करने का वक्त नहीं है मेरे पास, अबे तुझे तो मैं हर्गिज नहीं छोड़ूंगा, मैं खुद आ रहा हूँ, जिस मंदिर के लिए तू अपनी नौकरी छो और खुद को महान समझने की गलती करो, कभी खुद का तो कुछ नहीं बना सके, अगर तुझ में वाकई इतनी हिम्मत है, तो आजा, आजा सामने, ए, ए, ज्यादा मतबक, मंदिर उड़ाना तो दूर की बात है, सर्फ यहां की एक यीट को छू के दिखा, आ रहा हूँ, आ आजा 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 आजाए पाफ! करेक्ट टाइम पर हम लोग पहुंचे हैं उसके हवन खत्म करने से पहले ही पूरे मंदिर को धूल में मिलाकर उसे यहां खसीटते हुए ले आओ उसके समाधी मैं यहीं बनाओगा जाओ है ए शिवमराज तूने मुझे चैलेंज किया था ना कि इस मंदिर की एक इड भी चूकर नहीं दिखा सकता वो भी इस अमानुल्ला खान को यह खान क्या क्या कर सकता है अब तू देखना कर दो दो प्रγूइ झाल मैं अब तक विश्व शान्ती के लिए ही हवन कर रहा था क्या कहा था तू मंदिर को धूल में मिलाएगा हाँ त्री नेत्र तक पहुँचने से पहले तुझे इस नंदी महाराज को पार करना होगा आजा किया चुझे ब कि विपश मिलाएगा थी कि लीर है कि अचलो में मिलाएग्रेंश कि वाच ब का रहा है कि वाच किवी नेपकिव्क औराव झाल से घर गजram डिड तर बूसे और की गजिटा गौशल्या सुफ्रजा रामपूर्व संस्ता प्रवरतत ये एक कान से अल्लाहु अक्बर का आजान दूसरे कान से सुनने वाले इस भूमे के लिए अपनी जान देने वाले हिंदुस्तानी है हम हिंदो मुस्लिम भाई भाई की भावना को ठेस पहुचाने वाले तुझ जैसे आतंकवादी के मसूलों को कानिया आप नहीं होने दिया हमानी धर्ती का कोना कोना चाहे वो किसी भी धर्म का क्यों नहीं हो हर किसी का फर्ज है कि उसे अपने गले से लगा कर एक पवित्र भूमी माने मंदिर हो या मस्जिद, गिर्जा घर हो या गुरू द्वारा या फिर कोई भी धार्मिक पूजास थल क्यों नहीं हो हर स्थान पवित्र होता है उसकी रक्षा करना हर इंसान का करतव्य है धर्मो रक्षति रक्षित है